देखो लास्ट क्लास में हमने क्या गया था एक पांच मिनट में में रिवाइस करा देती है लास्ट क्लास में हमने स्टार्ट किया था बालंस बॉंड थियोरी इसको हम बीबिटी से रप्रेजेंट करें अब बैलंस बॉंड थियोरी क्या कह रहा था कि एनरजी के टर्म्स में हमें बता रहा था कि बॉंडिंग कैसे होगी तो हमने यह देखा था एक्जाम्पल लिया था किसका हाइड्रोजन मॉलेक्यूल का एक्जाम्पल लिया उसमें हमने क्या देखा कि ये एक hydrogen atom है और ये दूसरा hydrogen atom है ये इसका electron है और ये इसका electron है अप्रोच कर रहे हैं तो यहां पर क्या होगा एक force of attraction काम कर रहा होगा कैसा इस nucleus का इस electron से और इस nucleus का इस electron से तो दो force of attraction काम कर रहे हैं और एक force of repulsion काम कर रहा होगा किसका इस electron का इस electron से क्या हो रहा होगा बनेगा क्या नहीं बनेगा यह कॉन करेगा कि पनेट करेगा कि कर रहा है यहां पे हम बात करें है है तो हमें क्या पता चले कि जैसे जैसे अप्रोच कर रहा है हमारा force of attraction जो है वो dominate करने लएगा क्योंकि दो force of attraction काम कर रहे हैं इसी लिए यह क्या होगा यह bond form हो जाएगा और इनके जो atomic orbitals है क्या कर जाएंगे overlap कर जाएंगे एक word हमने यूज किया था ओवर लाप ठीक है अभी यह जो overlapping होगी वो कैसी होगी partial overlapping होगी completely overlap नहीं कर सकता तो completely overlapping नहीं होगी यह overlapping होगी partial overlapping से तो जो electrons का sharing हुआ वो किससे हुआ by the partial overlapping of atomic orbitals ठीक है इत्मा समझ में आया अब मैं एक और देखो एक और चीज़ बताती हूँ क्या helium का molecule बनेगा यह भी आप लोग अपनी नोट्स में include करें ना formation of helium molecule की बात करें मतलब मुझे एक टू बनाना है मानों तो मेरे को यह देखना है कि एक टू बनेगा की नहीं बनेगा और बनेगा तो क्यों बनेगा और नहीं बनेगा तो क्यों नहीं बनेगा क्योंकि यहां पर हमने क्या देखा था कि जब हमने potential energy और inter nuclear distance में हमने graph हब द्रॉ किया था तो हमने यह देखा था कि जैसे जैसे इंटरनिय डिस्तेंस समय था पुटेंचाल हो रही थी और एक पॉइंट पर क्या हो रही थी मिनिमम हो जारी है और उसी पॉइंट पे आपका बॉन्ट फॉरम हो रहा था थी कैसे यह तो इसकी बात जब बॉन्ड फर्म होगा जब बॉन्ड नहीं फर्म होगा फॉर एक्जांपल ही टू में क्या हो रहा है देखो न्यूक्लियस में दो पॉजिटिव चार्ज है ठीक है और यहां पे दो इलेक्ट्रोंज है यहां पे दूसरा एची आटम आएगा उसके पास भी न्यूक्लियस में दो पॉजिटिव चार्ज है और यहां पे दो electrons ये case है, ये एक एची atom है, वो दूसरा एची atom है अब देखो हो क्या रहा है इसका electron इसको repel करेगा तो पहला repulsion इसका electron इसको repel करेगा दूसरा repulsion इसका atom इसका nucleus इसको repel करेगा, ठीक है तो ये क्या हो जाएगा आपका तीसरा repulsion, इन दोनों का electron आपस में भी तो repel करेगा चौथा repulsion इन दोनों का electron आपस में repulsion करेगा पांच बार इपल्शन, टोटल repulsive forces कितने हो गए, तांच हो attractive force गिनते हैं attractive force क्या हो जाएगा ये nucleus इसको attract करें और ये nucleus इसको attract करें दो तीसरा, ये nucleus इसको attract करें और ये nucleus इसको attract करें तो टोटल force of attraction कितना हो गया पांच हो गया हमारा force of repulsion और चार हो गया हमारा force of attraction कौन करेंगा बीना सोचें बताकदो कौन करेंगा ठीक है फोर्ष ऑफ रिपल्षन ज्यादा है अगंजिस्क करता है यह स्कूल टाइप के इस तो पथा चूम्जानेका पांच नमबर का ठीक है अब इसमें कैसे ड्रॉ करेंगे ग्राफ यह हमारा पोटेंशिल एनरजी और यह हो रहा था मारा रेडियस अब इसमें क्या हो रहा था जैसा से रेडियस कम कर रहे हैं अब यह तो कम होई नहीं रहा है बढ़ते ही जा रहा है समझ में आए मेरी बाद क कि फर्मेशन और एट्स तु मोलिक्यूल और सब्सक्राइबद तो यह हो रहा है नहीं पॉसेबल कि नहीं पॉसेबल है डिपेंड करेंगा सब्सक्राइब कॉन शाव फोर्स ऑफ नखिशन यह फोर्स ऑफ रिपरशन दॉमिनेट कर रहा है और आपकी ओवराल एनरजी क्या एक और चीव देखी थी कि क्या मुझे बता सकते हो बॉप्ड हर किसमें जाधा होगा increasing order में बताऊ bond strength मैंने क्या बोला था bond strength depend करेगा extent of overlapping में कौन कितना जιαदा overlapping कर रहा है उस पे depend करेगा हमारा bond strength और इसका reason हम नहीं क्या दिया था देखो इसका हमने reason दिया था कि सब शेल होता है वो क्या होता है? non-directional होता है non-directional होने की वज़े से यह क्या होगा? पूरा एरिया नहीं देगा किसको bonding को जबकि देखAH जाये अगर P को देखAH जाये तो P क्या है? diffused है D को देखAH जाये तो D और भी ज़ादा diffused है तो जितना ज़ादा diffused होगा वो उतना ही जादा एरिया प्रोवाइड करेगा किसके लिए बॉंडिंग के लिए ठीक है इसे लिए बॉंड स्टेंथ हमारा अगर हम एस एस अगर देखें 2S 2S 2P और 2P 2P में तो बॉंड स्टेंथ किसका जादा होगा सबसे जादा 2P 2P का फिर 2S 2P and this तो इसे लिए HF में देखा जाए तो H के पास S और F के पास आउटरमोस्ट में किसमें होता है बॉंडिंग P में इसमें P और P दोनों का P और इसमें S और S का चीक है तो यह हो जाएगा आपका बॉंड स्टेंथ 2S 2P लेकिन अगर मैं 1S 1S 2S 2S की बात करों तो यहां पर बॉंड स्टेंथ किसका जादा होगा जो न्यूक्लियस के जितने पास होगा उसका इलेक्ट्रॉन डेंसिटी उतना ही जादा होगा तो 1S 1S का जादा होगा 2S 2S का कम होगा ख्लीयर है यह पॉंड सबको कि कौन कितना बॉंड में एक्स्टेंट शो कर रहा है वो उसका बॉंड स्टेंथ उतना ही जादा होगा एक्स्टेंट ऑफ और्लापिंग का टाइप ऑफ बॉंडिंग मैंने थोड़ा आइडिया था आप लोको टाइप ऑफ बॉंडिंग टाइप ऑफ बॉंड टाइप ऑफ कोवलेंट बॉंड कितने तरह के हो सकते हैं तो बेसिकली हमने यह देखा था कि जो बॉंड हो सकते हैं कोवलेंट बॉंड वो दो तरह के हो सकते हैं एक तो सिग्मा बिटब टाइप ऑफ कोवलेंट बॉंड पोलर नउन-पोलर तो वो तो ठीक है डि यम बेजर ऑन दे ओवर लापिंग ठीक है ताइप ऑफ बॉंड टाइप ओफ कोवलेंट बॉंड मेजड दॉबरापिंग कितने तरह के हो सकते हैं क्यों तो लेकुण भूभ अले Covalent bond On the basis of Overlapping Type of Covalent bond On the basis of overlap Q-khi? तो सबसे पहले आएगा हमारा Sigma bond Sigma bond Sigma bond मतलब होता है Single bond ये Single bond टाइप का overlapping यह जब Single bond तब बनता है जब हमारा overlapping कैसा होता है लिख लो पहले इसमें this can really look when the bond is formed when the bond is formed by the overlapping of orbitals by the overlapping by the overlapping of their atomic orbitals along the internuclear intermolecular along the internuclear or intermolecular axis is known as sigma bond bracket में लिखेंगे इसमें overlapping कैसी होती है head-on overlapping head-on overlapping ठीक है अब देखो head-on overlapping करना है इसका तो किसके केस में हो सकता है देखो एसका तो हमेशा एसके साथ एसका किसी के भी साथ कैसा होगा head-on overlapping एस हमेशा single bond ही बनाता है ठीक है तो एस और एसके साथ क्या होगा देखो बताते हैं अब हमारे करेंगे ठीक है ओवर्लाप करने के बाद जो फाइनल आपका रिजल्ट आएगा वो कुछ ऐसा आएगा ठीक है दो सेर्कल ऐसे ओवर्लाप करने तो यह क्या हो जाएगा आपका सिल्ट सिग्मा बनेंगां दुर्ट सिंगल फॉर्ट हॉ क्या हो जाएंगा इसमें special क्या हो जाएंगा इसका है तो इस टाइप की ऑवर्लापिंग को हम बोलते है एस एस ओवर्लाप अ है टीक है तो दिस टाइप ओफ ओवरलापिंग इस नोन आज एस एस ओवरलापिंग अब बनाते देखो एस पी ओवरलापिंग ने क्या हो जाएगा यह एस और यह है हमारा यह positive charge का मतलब है कि यहां पर electron की density जादा है नोट करके नीचे लिख लेफ 27 चारज उब्सक्ता हो इक पावश पर जादा होती hinter ngay और यहां नेगटिव हो वहां पर स् यह्मे एस इस में नेगटिव और न रहा हो ज्किन विविए प्यम्हें क्या लिख सकते हो थीजिए पॉजिटिव नेगिटिव मतलब यहां पे लेक्ट्रों के देंसेटी जादा है और अब ह differenti जादा होगी वहीं बॉंडिंग के यहां हम फ Eunice और यहां पर पे नेगेटिव लिऑ दू उसको पार्म नेक्टरूइगा ना यह से हमेशा पर भूरागा पाहिए एक पॉल ही जहां कंग है जहां जहए सकता है यहां के दोनों मिल गये ऊगर है कि यeki याँ online ढापिन चिटी बढematics अब यह मिलेंगे था ओवरलापन नहीं होगा चुछ कि इसको इलेक्ट्रान सब्पीशिंट नहीं मिलेगा क्योकि इस थास्टि का मैं तो इस टाइब का लापन को हम ने ठीक है तो फाइनली क्या होगा अब यहां पे रेको इसके पास आ गया एक और तो यह कुछ ऐसे बन जाएगा क्योंकि यहां पे क्या होगी ओवरलापिंग हो गई है तो इसलिए यह वाला लोब क्या हो जाएगा पहले क्या थे बरावर थे दोनों अब यहां पे एस वाला उर्बितल भी आ गया है इसलिए यह बड़ा हो जाएगा ठीक अब आते हैं पी-पी ओवरलापिंग में अब पीपी ओवरलापिंग में हमें क्या बनाना है sigma bond बनाना है, मतलब single bond की बनाना है, ठीके, और P-P overlapping कैसे हो सकता है, P-X P-X, P-Y P-Y, और P-Z P-Z, ठीके, तो आप मुझे बताओ कि P-X P-X, SP overlapping समझ में आ गया था, आप P-P overlapping में देखो क्या होगा, ये P orbital, अब P-P overlapping में देखो क्या हो सकता है बuba हो सकता है और फीजय हो सकता है तो मुझे बताओ सिर्फ पार्ड किसमें बनेगा hai alexax pz- wasn'tब इंड़ पीवाइए तो नहीं बन सकता ची कह है अगर x Ann überzeug कलियर एक्सेस है अगर यह है मेरा इंटर्न यूपियर एक्सेस तो प्लब सकता है सिरफ वाई हो जाए ठीक है और पीजट पीजट में कब बनेगा पतलब जब इंटर न्यूक्लियर एक्सेस जो है वही वाला हो जाए तब जाके बनेगा हमारा सिग्मा बॉंड ठीक है तो यह जैसे कि अगर मैं पी एक्स पी एक्स का एक्जामपल लूँ विद एक्स इंटर न्यूक्लियर एक्सस दिन हमारा क्या होगा फिर हमारा क्या हो जाएगा पीपी ओवरलापिंग हो जाएगी अगर मैं यह बोलू पॉजिटिव नेगिटिव तो क्या यहां पर पॉजिटिव नेगिटिव ओगी नहीं उसके लिए यहां पर क्या होना चाहिए यहां नेगिटिव होना चाहिए इधर पॉजिटिव फिर positive negative यहां पर हो गया हमारा positive overlapping और यहां पर overlapping के बाद जो shape बनेगा orbital का वो कैसा बन जाएगा देखो बीच में क्या हो गया हमारा overlapping हो गया something like this ऐसे हो गया अब इसका जो शेप बनेगा देखो बीच में बड़ा बनेगा और side side में चोटा-चोटा लोब बनेगा जैसे कि हमारा toffee का rapper होता है न वैसा तो पी-पी overlapping में कैसे बन जाएगा फाइनली ठीक है ऐसे बन जाएगा ठीक है नेगेटिव नेगेटिव और यह बन जाएगा पॉसिटिव यह हो गया हमारा पी-पी ओवरलापिंग और ऐसे बनेगा हमारा क्या सिग्मा बॉन अब बताओ पाई बॉन कैसे फॉर्म होगा कि और अब इसद पाई बॉन सब्फॉर्म होगा जब हमारा इंटर-nyuक्लिर आकस से जो एक्सेस होगा ओवरलापिंग वाला वो क्या होगा पर पेंडिकुलर हो गा जैब राइट अंगल पर होगा ठीक है which will be at the right angle of the internuclear axis अच्छे ठीक है पाई बोनिंग को स्टार्ट काने से पहले मैं एक और एक्जांपल देना चाहती हूँ बस समझना इसको कि एक हमारे पास है ये ये क्या है पी वाई ठीक है और internuclear axis है हमारा X बनाओ नहीं अभी इस को हम देखेंगे इस इस अर पी वाई ठीक है और यह हमारा S क्या यहां पर ओवर्लापिंग होगा X के अलॉंग ओवर्लापिंग होगा नहीं ठीक है तो यहां पर कोई ओवर्लापिंग नहीं होगा मतलब यहां पर कोई बॉंड का formation नहीं होगा और कहां नहीं होगा बॉंड का formation मालों दिस इस यह पी वाई और यह है हमारा पीजेड यह हमारा इंटर नूपलियर एक्सिस एक्स के अलॉंग क्या बॉंड फॉर्म होगा तो यहां पर क्या होगा यहां पर इन दोनों के इसमें कोई overlapping नहीं होगी और कोई bond form नहीं होगा कहां कहां नहीं फॉर्म होगा एक तो नेगीटिऑ ओँवरलापिंग में जहां positive नेगटिवहक साथ मिल रहेते हैं वाहां पे कोई bond formation नहीं हो रहा था और एक इस सुवाले case में bond formation नहीं होगा जब आपको पते हैं इंटर न्यूक्लियर एक्सेस पे कुछ है ही नहीं यहां पर तो एलेक्ट्रॉन ही नहीं है यहां पर इधर भी इलेक्ट्रॉन 0 है तो वहां पर बॉंड बनी नहीं सकता मतलब overlapping होगी ही निए ठीक है अब आते हैं पाई बॉंड पे तो पाई बॉंड का definition लिख लिख लो पाई बॉंड इस फॉर्म वें पाई बॉंड इस फॉर्म वें और निएूts यूर्वल औरोर्च अ बॉंड शी e। अ बउड़त इस अफॉर्यब ए अगपर बिघए अदूं इस News पर्पेंडिकुलर टू इंटर न्यूक्लियर आक्सेस या फिर मैं इसको कह सकती हूँ साइड़ वेज ओवरलापिंग साइड़ वेज ओवरलापिंग जब भी होगी पर्पेंडिकुलर टू इंटर न्यूक्लियर आक्सेस होगा तो हमारा क्या बनेगा पाई बॉन बनेगा ठीक है अब जैसे कि मैं बोलू कि PY PY है हमारे पास और हमारा इंटर न्यूक्लियर एक्सेस क्या है X तो यहाँ पर क्या होगा ये दोनों मिलेंगे ठीक है पॉजिटिव ओवरलापिंग होगी ठीक है और कैसे हो जाएगा ये ठीक है तो ये होगी आपकी ओवरलापिंग और यहाँ पर इस बॉन को हम क्या बोलते हैं यहाँ पर क्या बन गया इससे पाई बॉन का फॉर्मेशन होगा है ठीक है और कैसे फॉर्म हो सकता है यहाँ पे तो सिरफ एक ही orbital क्या कर रहे है ओवरलाब कर रहे है अगर PX PY मालो PZ और PY दोनों ही ओवरलाब कर रहे हैं X के along तो हमारे कितना πई बॉन बन जाएगा दो पाई बन बन जाएगा एक P के साथ और एक Z के साथ कि कैसे बनेगा देखते हैं एक बार ऑक्सीजन का एक्जामपल लेता है ठीक है लेट्स टेक एन एक्जामपल ओफ ओटो मॉलिक्यूल अब इसके लिए देखो इसलिए मैंने बोला था कि आपको electronic configuration लिखना आना चाहिए और टो एक्ट्रोनिक अंफिग्रेशन अक्सीजन का लिखे आटम का तो क्या हो जाएगा वन एस टू टू एस टू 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 पी फोर ठीक है ओ एट होता है ना कि अधे औहों इसमें तो बांटिंग मोगी नी फुली फिल्ड है इся छिए बाण॒ंडिंग निए पूणीज्स मोगी इसमें होगी क्योंकि यह फुली फिल्ड नहीं तो कुछ ऐसा है यह को इसे मतलब यह दोनों क्या है उन पाइर्द मतलब इन दोनों में ही पेरिंग होगी तो अगर मैं ऐसे नाम दे देते हुए PX PY PZ तो पेरिंग किसके किसके होगी PY और PZ तो अगर देख लें कि हमारे पास ये एक oxygen atom है ये और एक दूसरा oxygen atom है तो दूसरा oxygen atom का भी कुछ ऐसा ही केस होगा ये पूरा भरा होगा ये ऐसा होगा कुछ ठीक है तो ये हो गया PX PY PZ अब इनका हम कैसे दिखाएंगे और बिटल डाइग्राम कैसे दिखाएंगे तो ये देखों ये है मानलो मेरा Z direction और ये है मेरा Y direction ठीक है अब इन ही का ये एक oxygen molecule atom है ठीक है अब यहां पर क्या है दूसरा oxygen atom है और ये उसका PZ और ये उसका PY अब मानलो इनका overlapping कौन से direction में हो किसे भी direction में कर लो मैं वाई को अगर reference लेके चल देती हूं इंटर nuclear access तो इनका bonding कैसे होगा अब ये कैसे बनाएगा ये देखों ये तो इदर वाई वाला ऐसे बना लेगा ठीक है और ये ऐसे बना लेगा ये वाली जो bonding है ये कौन से bond है कौन सा है ये head on overlapping से बना है तो ये कौन सा bond बनाएगा sigma bond और ये bond क्या करेंगे दूर-दूर से ही bond बनाएगे क्योंकि एकदम पास में तो overlap completely कर नहीं सकते तो ये दूर-दूर से कौन सा bond बना लेंगे ये बताओ पाई bond ठीक है तो इसी लिए oxygen molecule में क्या होता है ओ ओ तो ये वाला जो होता है वो sigma bond होता है एक sigma bond होता है और एक हमारा क्या बन गया पाई bond बना गया ठीक नाइट्रोजन एंटू molecule का बना के दिखो एंटू molecule का एक बार बना के दिखो सिमिलर्ली ऐसे ही हां इसमें तीनों overlap करेंगे इसलिए इसमें एक sigma bond बनेगा और दो पाई बोन बनेंगे कैसे देखो इसका हम लिखते हैं electronic configuration क्या हो जाएगा 1s2 2s2 2p3 ठीक है मतलब पी एक्स भी खाली पी वाई भी एक खाली और पीजेट भी खाली तो दोनों का हमारा एक एन आटम यह हो गया जिसमें 2p3 और दूसरा एन आटम हमारा यहां हो जाएगा जिसमें भी 2p3 अब यह overlap कर जाएंगे और हमारा कितना bond मन जाएगा सब के साथ एक एक bond मनेगा orbital diagram कैसे हो जाएगा अब यह हमारा पी एक्स पी वाई पी जेट यहां पे भी पी एक्स पी वाई पी जेट तो बना लेते इसको पी एक्स ठीक है पी वाई और पी एक्स पी जेड और पी वाई ठीक है अब यह दूसरे से मिलेगा अब पी एक्स पी एक्स से तो क्या बन जाएगा इन दोनों से क्या बन जाएगा सिग्मा बन जाएगा यह दोनों है डॉन ऑँवरलाप करेंगे जबकि यह दोनों देखा जा तो यह दोनों ऐसे ऐसे अपना क्या करेंगे पाई बॉन्ट का ओवरलापिंग करेंगे और यह दोनोंसे अप का सिग्मा यह जेट जेट का ओवरलापिंग हो गया इदर और यह वाई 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 का ठीक है तो यह भी पाई समझ में आ रही है बात है कि वैलेंस बॉंड थियोरी क्या कहता है ओवरलापिंग कैसे होगी ठीक है पाई कैसे बनेंगा सिग्मा बॉंड कैसे बनेंगा अब मुझे यह बताओ अगर में एकस्टेंट आफ ओफ ओवरलापिंग देखो थे जिव्मा और पाई का तो कौन किसके जादा अंदर गुसा हुगा सिग्मा वाला गुसा ऑह यहिए पंई यह दूद किसका ज़ादा होगा जिसका extent of overlapping जादा होगा इसी लिए एक sigma bond का जो strength होता है वो एक pi bond से हमेशा क्या होगा जादा होगा ठीक है और obviously अगर मैं ये बोलू कि O और H में bond strength किसका जादा होगा तब तो obviously oxygen ही बोलोगे क्योंकि इसमें तो ये दोनों sigma और pi मिला के बोल रहे हैं न ठीक है और इसमें सिर एक sigma और ये वाले pi bond की बात करूँ तो किसका strength ज्यादा होगा hydrogen के sigma bond का strength ज्यादा होगा as compared to oxygen का pi bond ठीक है तो लिखो heading डालो bond strength bond strength इसमें लिको since strength of bond depends on extent of overlapping depends on extent of overlapping therefore since bond strength yeah strength of bond depends on extent of overlapping therefore sigma bond is stronger than pi bond सिग्मा की जो bond strength होती है वो हमेशा ज्यादा होती है pi से ठीक है तो bond strength समझ में आ गया अब हम आते हैं अपनी नई थियोरी पर इस पर मैं कुछ questions दूँ क्या अभी तो कुछ question बनी रहा है इस पर हाँ यह लिख लो types of overlapping following overlapping are not allowed types of overlapping not allowed बता तो दिया था मैंने एक पर लिख लो तो पहला है हमारा negative overlapping negative overlapping allowed नहीं होती मतलब theoretically हम इसको overlapping कराते ही नहीं है मतलब कुछ हो गया ऐसी हिए धिए नहीं होगा और कानी होगा कि इने योगा उकानी होगा यह नहीं होगा और यह नहीं होगा ठीक है तो इस आल आर नेगेटिव टाइप ऑफ ओरलापिंग जो की नहीं होगी इनके अलावा जिसमें हमने देखा था जिसमें हमारा नोड आ जा रहा था नोड किसमें आ रहा था एक तो ऐसा और हमने उसमें देख लिए जा था कि अगर ऐसा कुछ हो तो यहां पर ओबरलापिंग नहीं होगी या फिर अगर ऐसा कुछ हो देखो एक ऐसा आ गया और एक PY आ गया और एक PZ आ गया along the X-axis तो यहाँ पे भी आपकी overlapping नहीं होगी और कैसे overlapping नहीं allowed होती है क्योंकि देखो overlapping जितनी हो रही है वो किस basis पे हो रही है inter nuclear हमारा axis कौन सा है तो कभी भी overlapping ऐसे नहीं होगी है क्या आपने एक ऐसे कर दिया और एक ऐसे कर दिया नूकलियस तो कहीं इसका इदर उसका उधर ठीक है तो हमेशे तो force of attraction जो होना चाहिए जो नूकलियस होना चाहिए उसके along होना चाहिए inter nuclear axis के along तो ऐसा भी नहीं allowed है ठीक है तो समझ में आ रहा है ना क्या allowed है क्या नहीं allowed है तो आपका balance bond theory आपका complete हो चुका है ठीक है अब हम modify किस ने किया था और वेबिटी का theory किस ने दिया था और उसको उसका drawback क्या था यह करना ठीक है तो वेस्ट पर theory होता है balance कि शेल कि इलेक्ट्रॉण कि पेर कि रिपलिशन कि थियोरी कि वी एस इपी आर वेस्पर थियोरी अब यह ऐसा थियोरी था जिससे हमें जो भी हमारा molecule बन रहा था उसके structure के बारे में भी पता लग रहा था हमें चीक है उसाड लुड़ वेस्ट बस त्यूब ऑफ फियोरी टेम, कॉड dमश लुड़ बनषे जिए कन explain the shape of molecule. Vesper theory Vesper theory predicted Vesper theory predicted the shape of covalent molecules. चीक है? अब देको Vesper theory क्या बोलते हैं? जैसे हमारा VBT के कुछ main points थे वैसे Vesper के भी main points होंगे. देको main points of Vesper theory. VBT क्यों हो गया वह मैं Vesper theory बताने के बाद बताऊंगी. सब्सक्राट करते हैं लास्ट क्या हमने अभी तक पढ़ा हैं रिवाइस कर लेते हैं हम देखने हैं केमिकल बॉंडिंग और केमिकल बॉंडिंग में देखने हैं बॉंड क्यों फॉर्म होते हैं और बॉंड क्यों फॉर्म होते हैं इससे related अलग-अलग साइंटिस ने अपनी अपनी थेोरी सबसे पहले आएं लुइस कुंसेप्ट दिया हैं लुइस थेोरी दी उसको लुइस लांग मूइर यह उसमें क्या था सिंप्ली लुइस जॉर्ट स्ट्रक्चिर बनाया था और दिखा दिया था कि कॉर्नर आटम्स और सेंट्रल आटम का अप्टेट कंपीड हो चुका है और यह स्टेबल हो चुका है फिर हमने देखा था कि लुइस कंसेप्ट के कुछ लिमिटेशन से क्योंकि कई बार ऐसा हो रहा था कि क्या हो रहा था कि अलिमेंस जो थे वो इसलिए तो इसलिए क्या हो गया वो फेलो यह वैब कौंसर ने कोई भी बात में कि इसके बारे में एन इर्जी के बारे में कि जब बॉंडिंगे और अग्या था थे इस बारे में कोई बाती गीठी गीठीज टीए ग्लग उस पे बात गीठीज है जो तूजरे सेंट्टिस्ट आयो वोकॉन से हैं उता कि अगिसने बनाया था वानस बाउन थीरी किसे दिया था पर जांसवर है तो अब देखा था झायन करेक्टर क्या होता है कोवलेंट करें हम पारें एक बात पर रहें तो यह बता करना अभी तक किसे ने पता ने कि है किस ने दिया था आप नोगी और एक टाहिम पर क्या हो जाएगा अगि मिनिम्मु जाएगी और उसी थाम परिया वह गल्ड फरे इसका नहीं बांट सुंच्ट और चिशेवें ए取ब और बन होती है तो इस होती है इसकी किह ओर लापिंग होती है combination अब अपोन अउर्बिलज कि ऑवरलापिंग होती है और दिपेंधिंग अपॉन एक्सेंट उवरलापिंग पॉन कितना ज्यादा ओर लाप कर रहा है उसकी bond strength उतनी ही जादा होगी ठीक है अब हमने extent to four latin का हमने यह देखा था कि जो directional होगा क्योंकि हमारे orbitals कैसे होते है s,p,d,n,f ठीक है सब्शिर्स,s,p,d,n,f होते है और orbitals होते है उसके corresponding s में एक orbital होते है p में तीन और्बिटल होते है d में पांच and f में 7 ठीक है तो उन्होंने क्या बोला था पॉलिंग ने किया था ठीक है अब क्या इसमें बोला कि extent of overlapping किसका जादा होगा जो जितना जादा diffused structure होगा उसकी bonding उतनी ही जाद हो उसके extent of overlapping उतना ही जाद होगा तो एस तो बिल्कुल भी diffused नहीं होते है एस तो क्या होते होते है तो इसके extent of overlapping सबसे कम फिर और ठी कि और चीजश सब्य करया है तो जाद्यकर इस में क्या हो जाएं है कि जह हमारा एलिक्त्रॉन है वह ने क्यास के सबसे पास में चाहिए मंजिए सबसे ऐती करने के बिल devotion के मिलिक क्या होती है सबसे ज्यादा होती में तो 1S, 1S क्या करेगा? इन दोनों की पास क्या होगा? प्रबिल्टी होगी बहुत जादा एलिक्ट्रॉन के पाई जाने की तो इसलिए यह जो बनाएंगे यह हमेशा क्या होगा? तो 1S की बात छोड़ दो क्योंकि वो क्या होता है? नेकिन अगर मैं 2S, 2S की बात तरो होगा? तो 2S, 2S का हमेशा क्या होगा? एक स्टेंट फोलापिंग कम होगा as compared to 2P, 2P as compared to 2S, 2P, ठीक है? समझ में आगी? तो VBT ने हमें बताया था ओवरलापिंग के बेसस पे कैसे बनता ह है और हमने VBT में यह देखा था कि हाइडोजिन मॉलिक्यूल कैसे बनता है? चीक है? फोरस ऑफ एट्राक्शन क्या कर जाता है? डॉमिनेट कर जाता है, फोरस ऑफ रेपल्शन क्या दरता है? नीचे रह जाता है और इसलिए बांड बन जाता है, चीक है? क्योंकि एक दूसर बांड रेपल्शन को हज़ा हैं, तो रेपल्शन होता है और एक दूसरे के नुकलियस से हो रहा है. सब्सक्रहित यह इन्रजी बड़ती है और हमें क्या था नियुक्त मे विन्मारण इसलिए इलियुम का कभी भी मॉलीकूल लहीं होता है कि आपिन देखा था है ने तरह ने देखा है तो है ने ते फिर देखा था है था है ने देखा था है कि इसकी स्टेंड तो फॉर लग इस अब से जादा होगी तो है यह जी सब्सक्राइब जब दाओ, यह भाला के है? 1S 1S, 1S इसमें? यह नहीं? 1S, 3B 1S, 3B जब जब ऑर लोरीन में? 2P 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 बताओ, किस की बॉर्णिक चबसे ज़ादा होगी? 2P अगर में कोई आप होती ही जसमें 2S 2S होता तब क्या हो जाता तूपी-टूपी वाल हो जाता अगी बाद समझें यह तो था अब तक की कहानी अब तक जो हमने क्लास में पढ़ है वो अब देखो बालन्स बॉंड थी जो था वो हमें कोई भी बात ने बता रहे था शेप के व सब्सक्राइब हम उवड्रापिंग की बात कर ली थी हमें एनर्जी की बात कर लेंगें हमने शेप की बात तो अब जो थी आएगा जिसको हम कहलें बैलेंस शेल्टरों रिपलर्शन थी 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 क है वैस पर थी तो वह पहला थी था या बॉंड निंग के फंस्प्ट में जि तो इसका एक VBT का एक क्या हो जाएगा पढ़े में वैसकर बताउंगे इसके बार में VBT का ड्रॉबैक्स बताउंगे कि बीटी फेल कि हो गया तो एक उपता चली कि उन फेल हो गया ता क्योंकि इसे शेप के बारे निए डिसकॉश्म नहीं कि अपय बालें सिरुंगे अब यहां पर मैं यह जोड़ रही हूं जागे इसमें भी आप साइंटिस का नाम बताऊगे कि किसने इसको इसको मोडिफाइब है ऊपर यह इसको मॉडिफाइब की यह था अध्यार्य इसको मोडिफाइब नाम इससे क्या मतलब है की सिंपल सी बात है कि जब आटम्स एक दूसरी को अप्रोच कर रहे हैं, जब एलेमेंट से उडूसरी को अप्रोच कर रहे हैं तो इनके पीच के नर्जी क्या हो रही है? अब एक टाइम पे तो उनके एनर्जी कम होगे यह और यह अब मालों यह मिनमम डिस्टंस पर आ गया है इसके बाद आएंगे तो क्या होगा अवचा की इंक्रास के से इंक्रीज क्यूं होगी क्योंकि इलेक्ट्रोन पैर क्या जो हुग क्यों बढ़ेगी क्यों पर्न होंगे वह एक दूसरे को क्या करेंगे रिपायए करी लेंगे और वे तैलिकरेण सब्सक्राइब करने लगे और यह दुबारा फिर उसी पोजिशन पर सेट हो गए जहां पर इनके अनर्जी क्या हो रही थी मिनिमालिज हो एथी क्योंकि यहीं पर क्या हो रहा है बॉंड फर्मिशन हो तो इस से जाधा क्लोज लेकर आओगे तो इस प्रॉंड पेर का क्या हो तो बेसिकली यह चुरी इसी के बारे में है पहले समझ रहेंगे लिखने का पूरा टाइम दोंगे बताओंगी वी क्या होता है तो यह है बालंस चेल इलेक्ट्वान पेर पर अब देखो अब हमने देखा था एक जब हम किसका मॉलिकल बनाए तो पहले हमने तो ओ डबल इसको क्या बोल रहे थे हम बॉंड पेर ठीक है और इसमें जो इलेक्ट्रॉंस इंबॉल के उनको क्या बोल रहे थे बॉंड पेर इलेक्ट्रॉंस ठीक है यह चीज क्या है लोन पेर ठीक है और लोन पेर में जो टोटल इलेक्ट्रॉंस उनको क्या बोलेंगे लोन पेर इले अपस में क्या है एक तरह से बंधा हुआ है तो यह डिपल नहीं करेगा इसलिए बॉंड पेर बॉंड पेर टे बीच में जो रिपल्शन होता है वो मिनिमम होता है आगी बात सम्रिश्में क्योंकि यह अज़िए बॉंड से बंधा हुआ अब फ्री है यह तो चुट्टे सब्सेतों हो गांड से मांख सुड़े होगा न करुंग हुआ न क्युअ ने की ज़्ढ़ टे मेंルクॉ嘛 क्युन लोंग लोंगि होता से सब्सेद होगा कि आफ है सब्सेव dit जोगा जोहां अब डीकों फट्र के अकोर्डिक कोडेंग कि वैस्पल कि उसने क्या बोला कि Amימilk मौलlish भना रेगा अब पीजा सकता है दो आतना मेश्चिन हमुच claim पने सकते ह सकते हैं जैसे कि हमारा forensic सीह ठीड इन अठम मिल केव ना सकते हैं जैसे कि H2O या फिर तुम क्या मुले रहें? F3 F3 एग्जिस्स नहीं करता है? फ्लोरी, F2 की तरह यह एग्जिस्स करता है, F3 नहीं बना सकता है, ओजोन कर सते हैं, सरफ O3 में इस्स्स्स्स्स्स्स Kinectra 3 में हो जाएगा, O3, H2, carbon dioxide, sulfur dioxide, यह सारे क्या है? तीन आटमस मिलके क्या मना एक मॉल्डूल बना सकते हैं, पांच में मिलके सकते हैं, 6 मिलके मिलके सकते हैं, इस्स बना सकता है, खाले है कि उनमें पेरिंग कैसी है क्या उसमें बॉंड पेर बॉंड क्या उसमें कोई भी लोन पेर नहीं है क्या उसमें लोन पेर ही लोन पेर लोन पेर ऐसा हो नहीं सकता ठीक है क्या उसमें एक बॉंड पेर एक लोन पेर है क्या उसमें सारे ही बॉंड पेर होंगे जब सारे ही बॉ पगान सी तो अगर तो सारे के सारे बॉन्ड पर है तो एक कम विन्हीं मृपल्शन होगा इसलिए उनकी जाया है और नेटरी तो हम चैनली लोट पर करेगा लोट तो जब भी lone pair आ जाएगा किसी भी atom में, तो वहां पर क्या हो जाएगा, उनका जो geometry है, वो क्या हो जाएगा, डिस्टॉर्ट हो जाएगी, क्योंकि repulsion हो जाएगा, due to lone pair, और जहां lone pair आ जाएगा, वहां पर जो geometry हो जाएगी, वो हो जाएगी, irregular geometry, इसनी बात समझ में आती है, ठीक है, तो यह है आपकी पूरी कहान, जैसे कि अगर मैं किसी भी molecule का नाम लो, जैसे कि जिसमें minimum, दो आटम्स इंवल्ड है, पर एक्जाम्पल है, एज टू, ओ टू, वी हैब HCl, तो इसमें क्या है, दो दो आटम्स इंवल्ड है, तो जब भी दो आटम्स इंवल्ड होग दो पॉर्ण, अब इसको मैं ऐसे रखो, या ऐसे रखो, या कहीं भी प्लेम में कैसे भी रख दू, यह क्या बनाएगा हमेशे एक स्ट्रेट लाई ही बनाएगा, मतलब कैसा बनाएगा स्ट्रुक्चर, लीनियर ही बनाएगा, तो हमेशे जब भी दो आटम्स इंवल्ड हो इसलिए उसमें लोन पेर हो चाहे ना हो, इसलिए ओक्सीजन का देखो, इतने सारे लोन पेर होने के बाद भी उसका स्ट्रुक्चर कैसा है, लीनियर, आगे बात समझने, प्राब्लम कहां शुरू होती है, जब तीन हो जाते हैं, जब तीन से ज़्यादा आक्टम्स मिलके म तो B, B, ऐसे भी जूट सकता है, ठीक है, अब इनके बीच में एक लोन पेर भी हो सकता है, हो सकता है इनके बीच में एक लोन पेर ना हो, ठीक है, या फिर ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है, ठीक है, तो अब यह किस पर डिपेंड करेगा इनका स्ट्रुक्चर, लोन प λुび संसέ्ट ल्युत सुनसेप्ट मेँनियस मोलुकूर की कि on was unable to explain the shape of molecule so vespa theory emerged प्रपोस्ट बाइ सिद्विक और ओवल दो साइंटिस्ट का नाम था सिद्विक और पॉवल यह 1940s में हुआ था और उसके 10 साल 15 साल बाद में 1947 के अरों गिलिस्ट पी एक साइंटिस्ट का नाम था जिनों ने इसको मोडिफाई किया था NOT important but सिद्विक और आम था ठीक है फिर लेखो मेल पॉचिलेट्स और वेस्पाट हुरी पॉचिलेट का मतलब तो पता ही चल गया होगा बॉचिलेट्स का मतलब होता है मेल मेलम इंपॉंट इंपॉटन पॉट्स The main postulates of Vescoe theory, the shape of molecule depends upon the number of bond pair and lone pair. Shape of molecule depends upon number of bond pair and lone pair. Second point, the pair of electrons present in the balance shell, the pair of electrons present in the balance shell, they tell each other. Since they are negatively charged, the pair of electrons present in the balance shell repels each other since they are negatively charged. These pair of electrons These pair of electrons occupies such position in the space. These pair of electrons occupies such position in the space. So as to minimize its energy. Do you understand? What do you say? Okay. The first thing is that the bond pair and lone pair will decide that our molecules are the shape of the RIP or TSP. That is the RIP or Line also? But that is a separate corresponded with the RIP. And, we have a RIP. We have to redeem the number of 2 times at the rate. So for that, we must eliminate them or that the RIP will try. So it happens to be very slain. Now we are on top of the RIP. प्रुम्लिकृट गौंति अम्लिकृट आप और्योग आप्रेट आपिंग ए्युवड़वाजब आपिंग आपिंगापिंगफ आपिंग पिंग इस प्रुम्लिकृटस धिए एफगी अपिंगेश, झेट ए ऑन्टलीक्नzos percent 5 इन ए बंट जिरक्रोंट Eduard तो यह वहला जों पर पर बार्शिशन ऑफ द ऑडर डिबशन ऑडर अब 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 किसी भी मॉलीकूल का जब शेट है वो ट्रिटीक करना है तो हमीं उसका सबसे कहां देखना पड़ेगा कि बॉंड पे कि इतने हो रहे है और लों पे कि तो बांड पे इसमें और एसके रिख कर लिए कि जितने भी एलेक्ट्रॉण्स होंगे जो बांड रहे होंgen girl तो इसके अलावा जो बच गया इधर वाले यह क्या होगे थे आपके लोन पेर वाले यह फोड़ पॉइंट हो जैसे कि मालो जैसे कि मालो बोलती हूं पेरियलियम क्लॉराइड बीगी सील टू का मुझे क्या करना है प्रेडिक्ट करना है स्ट्रक्चर जो में तो मैं क्या होंगी इसका हम निकालते हैं स्टेरिक नंबर स्टेरिक नंबर होता है कि वी को यहां रंतो बीच में सील जैसे कि आप क्या मनाते थे लुइस डॉट्स टॉट्चर ठीक है स्टेरिक नंबर बेरियलियम का वालेंस एलेक्ट्रॉन कितना होता है प्लस कर देंगे जितने भी मोनो वालेंट आटम्स होंगे कि एक इसमें तो कितने हैं तो कितने हैं आप इसके पास कोई पॉजिटिव यह नेगेटर चार्ज अगर फॉजिटेव चाहिए थे तो क्या कर देते माइनस कर देते उतना चाज और अगर निगेटिव चार्ज हो तो क्या करते है उतना ही चार्ज प्लस कर देते हैं तो अब इसका अगर दो हाफ कर दो इतना आ गया दो अब इसके स्टेरिक नंबर इसका आई है दो इसके बांड कि बना सकता है मतलब दोनों इसने बॉंड बना दिया इसके पास कोई लोंपेर हुआ अब कोई डूर्पेर नीग है तो शेप कैसा रहेरा लेड़ कोई डिस्लोश्चिन ही हो जब ट्राइब के पास तो है है कि अड्रियन के पास तो होगा ना लोण लेड को यह कैसा ने चरता होता है फोड़ दो मतलब इसमें और इसमें बोले रोटम अनल टाल एकस्ट्रा इलेक्ट्रों बचेए जेतने अब इसके पास एसको प्रोमीं तो इसका आपटेक लूंपे नहीं बोलोगी लूंपेर को लोगी जब अपने करने के बाद भी जो इलेक्ट्रों गये वह अब छोरीन के तो उसका क्या मतलब है कि इसके पास को एक्स्राइलेक्ट्रॉन पेर है नहीं तो वो लॉन पेर नहीं होगा चीक है यह इसका क्या हो जाएगा उप्टेट कम्वीट हो गया इसके पास कोई लोन पेर है मालों यह एक होता और यह दो सब्सक्राइब है लोन पेर खया छीक की टालें अगे तेरिक नमबर निकालेंगे हाफ वालेंस एलेक्ट्रॉन चीक है प्लस कोई भी मोनो वालेंट जितने भी मोनो वालेंट उसके पास आटम्स होंगे माइनस इफ एनी पॉजिटिब चार्च प्लस इफ एनी नेगिटिब चार्च यह जाएगा आपका स्टेरिक नमबर और यहां पर लोल पेज़ेरो है इसलिए यहां पर कोई भी डिस्टॉशिन नहीं होगी जैमेंटरी में क्या हो जाएगा आपका सीधा सीधा लीनियर स्ट्ट्ट्र हो को रेगुलर स्ट्रॉक्ट्टर के तीन चारी ग्जांपल दे देती हूं फिर उसके बार देखें फिर अगर नाके हम बीएफ थ्री एक बार बीएफ थ्री का सेम बनांके देखो गोरॉन ट्राइफ्लोराइड इसकी जोमेंट्री कैसी है लीनियर रेगुलर है या इर्रेग सीधा है ना लोन पर जब नहीं रहेगा तब तो कोई वह नहीं है यह समझ में आ रहा है ना कैसे तुपका मार रहेगे रेगुलर या रहें जो मैंसे तो ही होगा कि फिर फिर फ्री नंबर निकालते हाँ जब भी लोन पर जिरो गास्ट्रक्ट्चर कैसा होगा जमेंट्री और कैसा होगा अब पी ने तो कैसा हो सकता है त्राइंगुलर हो सकता है तो यह हो जाएगा भी एफ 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 यह नो लोगता है और इस शेव का नाम है हमारा क्या हो जाएगा यह ट्राइंगुलर लेगा इसका क्या था लीनियर इसका था ट्रैंगुलर ये रेगुलर ठीके लोन पर्ण जीरो समझ में आ रहे हैं अब बनाओ मिथेन का खुद से बनाओ बस मुझे बताते है रेगुलर होगा या रेगुलर होगा तो कोई भी कोई भी ऐसा एक मॉलीक्यूल का अगर आप structure बनाओ जिसमें आपका बॉंड पेर जिसमें बॉंड पेर आपका तीन हो लोन पेर जीरो उन सब का structure कैसा होगा कोई भी ऐसा मॉलीक्यूल हो जिसमें बॉंड पेर दो हो और लोन पेर जीरो हो उसका structure हमेशा कैसा होगा लीनियर ठीक है आप ऐसे लिए आते हैं थी च पोर स्टेरिक नमबर निकाल रहे है जीरो आरा है जीरो आरे जीरो आरो डिकाल बंगे रिटना वालन्स एलिक्रोन प्लास कितने जुड़ें इससे डिवाइड़ बाई तू करे देंगी आठ बाई चार्ट आठ बाई दो चार ऐसे जायगा चार बना सकता था और चार बनारीकर सिनना लों पेर इसमें डिक्यों डोंड बाई कितना और चार अभी यह होता है आपका शेव हैसे अभी आजाता है 3D में ठीक है यह तो एक लेंवे था वो भी एक लेंवे था यहां तर किसमें आ गया structure आपका three dimension देखना है ना कि carbon जो diamond होता है diamond का structure कैसा होता है ऐसी जो एक carbon कितने carbon से जुड़ा रहता है थेंथे class इस carbon is joint with is bonded with four other carbon तो इसलिए इतना 3D complex structure होता है और इसलिए डायमेंड इसलिए हार्ड़ेस्ट एलिमेंट तो कोई यह ऐसा structure हो जिसमें आपका बॉंड पेर 4 हो और लोन पेर 0 हो तो वहां पे हमारा structure कैसा हो जाएगा आपका यह थैफिक आपकेन सुर्ग नापर लेम फिए प्लुवgga यह जाएग कें आपकें आपके लुप कि पीजिए पाइप अगर मोनो वालेंट नहीं है जैसे कि एसो तू है तो एसो तू में मोनो वालेंट आटम तो एस से जुड़ा नहीं है तो हम सिरफ सल्फर का लेंगे हाफ इंटू सल्फर का वालेंस एलिक्टरान कितना जो तीन ओगे सब्सक्राइब नहीं है तो एक ओड़ इधर दो वनाया लूंपेर कितना हो गया लोंपेर आम किसकी बात करें चेंटरल आटम पें लोंपेर की बात करें तीक हम सेंट्रल आटम को ही रहतेंस मालेंगे चले इसका बताओ अभी लोंपेर वाला भी डिस्कुस करे चेंगे चले बिना लोंपेर वाला अटीटित का हांच क्यों हो गया हां हां प्लस पांच पांच ठिके लोंपेर जीरो क्न पेर पांच ओके यह स्क्टर्ट्रों तयाक एसा पी और लोंपेर जीय। लोग इस विह अब चुछी अब देखा है कैसा ओपर से यहां पे लिखो अगर यह पी क्या है और यह सील देखना है टीक तो एक पिरामिड बन रहा है और एक परामिड नीचे भी बन रहा है एक उपर ऐसे बन रहा है सील और एक नीचे ऐसे सील बन रहा है इसको बोलते हैं हम ट्राइग गोलनल बाइ पिरामिटर टी बी पी पाइग अब ट्रक के बीच में क्या होता है एक एक्सेस होता है जो गूमता है वो क्या तो भी एक्सेल बहुते हैं अभी यहां प्रक्स के लॉग होता है यह दू काहरब की मारति क्लूरीन के डिमा क्सेस के लोंग हूं फॉसफ्फप्स का लोंग है तो इसले यह जो पोजेशन होता है कि को अएल्ब बासेशिंड क्या हो जाए YOUR एक्जिन मिलग पोजेशन और यह ट्रयकल बनता है यह तने सहां हमारा इक्वितोरीव ट्राइंगल इस लिए इसकोरा न क्या वह dei हें कुर्ण पोजेशन कि अजय के जब हम बात करेंगे तो इनके bond length के भी बात करेंगे एक्सेयर पॉसेशन येवहला बाइंद अलग होता है एक्सेयर पीको मेंटर में हम गॉंड लेंग को मैस्जर करते हैं और यह तीनों बाइंद नहीं होते हैं रजिए से अलग होता है एकजिल को बइसे कॉंप लेकर बर यह क्लिते एक टिमिधोर में ताहिanka टो शहते होगं प Valley कि अब bathrooms अब प्रह वह से हैं अब बना से जिस सीक्स लोन पेर जीरो, बॉन पेर छे, अब इसका structure कैसा होता है, sulphur को ऐसे जड़ो, ठीक है, अब इसको फ्लॉरीन ऐसे जड़ो, ठीक है, तो यह क्या हो गया ऐसे, कितने फ्लॉरीन रहेंगे, दो रहेंगे, तहां जाएंगे, एक्जेर पोजेशन के जाएंगे, यह चार फ्लॉरीन एक उसमें रहता है, और एक फ्लॉरीन उपर और एक फ्लॉरीन नीचे, तो अगर इन सब को जोड़ोगे ना ऐसे, यह सारा फेस अगर ऐसे जुट जाएगा, तो यह बनाता है, जिसके आर्ट क्या हूं, आर्ट पार्नर्स हों, तो इसलिए इस जो बेंट्र को बोते हैं, अप्ता हिप्रिल जिए, तो कितने शेप का नाम हमने देखा, एक हमने लीनियर देखा, एक हमने देखा, एक हमने देखा, ट्रैकुलर फ्लेनल, एक हमने देखा, ली तो यह सारे तो यह सारे कैसे शेप्स, रेगुलर शेप्स, तो जब भी हमारा कितना भी हमारे बॉन्ड पेर बने, अजए छे सो जाएदा उतना नहीं बनता है, जेरली जेरली नहीं बनता है, एक दो ढाइक donation करा प्राइगूल और बनेगा , तो इन कीटो या फिरी अ करना पड़ेगा इन एंट करना पाड़ेंगा, विण है कि यह सारे शेप क्या हैं तो थोड़े थोड़े क्या होग क्या है अब फ्राग्लम को हानी शुरू हो जाते है जब क्रलों पर आ जाते है कक क्लिशाय के ब्लेखschaod तो था जॉब्स अरिवे जांचे कि लेक्षी, कि सारे लिक्श कर रही है नहीं है क्योंकि दो तो हमेशा क्या होगा देखो तो मैं एक टेबल बना रही हूं जैसे कि हुआ हमारा यहां पर लिख दो इलेक्ट्रॉन पेर पर यहां पर हम देखेंगे बॉन पर यहां पर देखेंगे लोन पर और यहां पर हम देखेंगे उनका चुक्त कि यहां पर एक और चीज़ दिखतो कि मॉलेक्यूल कि मालों एबी टॉ टाइप का मॉलेक्यूल है मारे पास कि टॉ टाइप का मॉलेक्यूल एक विए और बना सकते हैं और बना सकते हैं इलेक्ट्रॉन पर इतना हो गया तो अब माल लो इसमें पहले तो हमें केस देखी जाए कि बॉन्ड पेर दो हो और लोन पेर जीरो तो स्टुक्चर कैसा बन जाएगा A B P और यह स्टुक्चर का नाम क्या है यहां पर नेम लिग दो नेम अफ पर स्टुक्चर क्या हो जाएगा लीनियर ठीक है अब इनकी अलावा और क्या हो सकता है अब अब टू टाइप का है इलेक्ट्रॉन पेर आपका दो है बॉंड पेर भी दो है और एक लोन पेर हो जाए तीन आपका तीन है यह हो जाएगा आपका बॉंड पेर कितना हो गया दो शाले पहले 3-0 पर बढ़ते हैं तो 3-0 में क्या हो जाएगा 3-0 में क्या हो जाएगा ट्राइंगुलर प्ले है अब इसमें क्या हो सकता है कि दो बॉंड पेर हो और एक लोन पेर हो हो जाएगा जाए तो यहां पेर हो जाएगा यहां पेर ना बन जाएगा एड़ी तू क्योंकि इसके जगे जोंड पेर कि आगा अब इसके इसके जगें और यहां पिया अलो पी रांगा शेट कैसा है is kaf इसको बेंट ईहिंत के लीनियर से क्या हो गया बेंट झो गया एक जिंगे लोल पे मतभी रांगें वीनियर से क्या शेप आ गया इसका के ब होलते है इसको बी शीड उटा को एक्जाम्पल क्या है इसका एस अ तो इसका एंपल क्या था? इसको इसका एक्जाम्पल क्या था? confidential 생 newer sap तो देखो, कितना हो जाएगा इसका, हाफ स्टेरिक नमबर, लोन पे, सारी, बैलंस एक्ट्रॉन कितना हो गया इसका, छे, क्या कोई मोनो वाला इंटार्टम जुड़ा हुआ इसके, नहीं तो कुछ नहीं आड़े, तरीका, तो कितना हो गया, पीन हो गया, वांड बेर इलेक तो इसका structure इसलिए कैसा हो जाता है, बैल को जाता है, इसका structure कैसा हो जाएगा, बैल को जाएगा, इसके आगी पाग में, next class में करूंगी, मेरी अभी class है, आपकी भी class होगी,